अब कलम बानने की नाजुक विधी जिसको मुकूलन या कलिकार ओपन कहते हैं सीखे यहाँ गुलाग के बहुली करण के लिए इस्तमाल की जा रही एक मात्र व्यवसायक विधी है रबट, नीबू, बर्फल और कई अन्य पौधों में मुकूलन को अपनाया जा रहा है छिलके को खोलने के आकार के आधार पर इसे आई मुकूलन, ती मुकूलन या पैबंद मुकूलन कहा जाता है अब गुलाग की पौधे का मुकूलन करें गुलाब की व्यवसाय किस्मों के तनों जिनका कल्मों के रूप में इस्तिमाल किया जाता है में सही रूप में जड नहीं लगती इसलिए प्रकंद रूप में नफुलने वाली जंगली किस्म डौग रोज का इस्तिमाल किया जाता है डौग रोज की कल्मों को खेत में या पौलतीन थेलों में लगाया जाता है गुलाब की अपिक्षित किस्म से कलम का चैन करें चड़ी पर सुके फूलों के नीचे स्वस्त, ताजी एवं उभरी वानसपतिक मुकुल देखे जा सकते हैं कलम की पतियां को काट दे लेकिन हाट से तोड़ना नहीं चाहिए चैनित मुकुल को पते के डंटल एवं अंदर के तने के छोटी भाग के साथ में निकाल दे अब तने की भाग को सावधानी से अंदर निकाल दे यह मुकुल कलम बानने के लिए तयार हो गया यह सुनिश्चित करे कि मुकुल सुखे नहीं केवल एक नर्म वा ताजा प्ररोह को छोड़ कर डॉग रोज के अन्या प्ररोहों को काट दे आसानी से मुकुलन करने के लिए काटे निकाल दे चाको की नोक से प्ररोह के छिलके पर देड़ इंच लंबा निशान लगाएं खराब किये बिना छिलके को धीला करें मुकुल को इसके छिलके के भाग सहित अंदर बिठाएं मुकुल खुला छोड़ कर प्लास्टिक की पट्टी से कस कर बांदे ताकि हवा अंदर न गुसे कलम बांधे मुकुल में कूम्पले आने के लिए तीन से चार सप्ता लगेंगे मुकुल जोड पूर्ण रूप से सही होने और मुकुल हरे प्ररोह के रूप में बढ़ने के समय दौग रोज प्ररोह को मुकुल जोड के उपर से काट दे मुकुल जोड के नीचे आने वाले अंखुरों को निकालते रहे व्यावसाईग गुलाब नौसरियां डौग रोज कलमों को पॉलतीन थैलियों में लगाती है सफन मुकुल को खेच से पॉलतीन की थैलियों में बदली कर सकते हैं मुकुलन आसान विदी है लेकिन इसकी सफलता की दर यह कार्य करने वालें की कुशलता पर निर्भर होती है कलम का भाग बहुत छोटा होने के कारण सभी मौसम में हम मुकुलन कर सकते हैं